हाय ऑल, आज काटे टमाटर की सारी नीचे की पत्तियाँ। ये हर 10-15 दिन में ये काम करना ज़रूरी होता है कि टमाटर के जितने भी सूखे पत्ते हैं उनको कट करना होता है। लेकिन आज का टॉपिक ये नहीं है। एक मिस्टेक है जो मुझसे हुई है टमाटर ग्रोइंग के टाइम पे, मैं वीडियो में आके शेयर करूँगी। और जिसकी वजह से देखिए ऐसे कच्चे टमाटर टूट रहे हैं कितने बड़े साइज़ के। इस बार जो टमाटर की ग्रोथ है वो बहुत ज़बरदस्त है। मतलब मुझे लगता है अभी तक मैंने आज तक अपने लाइफ टाइम में जितनी बार टमाटर ग्रो किए हैं, अब की बार जो है सबसे ज़्यादा उसका हार्वेस्ट मुझे मिला है। इतने सुंदर गुच्छों में एकदम बिग साइज़ के टमाटर लगे हैं, जैसे बिल्कुल हम मार्केट से ख़रीद कर लाए हों दिखने में। इतने शाइनी, कहीं कोई स्पॉटिंग नहीं है, कहीं कोई blossomrot नहीं है। टमाटर का जो टेक्सचर है इतना ग्लो कर रहा है टमाटर, क्या बताऊँ। लेकिन फिर भी मुझसे एक ऐसी मिस्टेक हो गई है जिसकी वजह से मेरी थोड़ी टमाटर की क्रॉप ख़राब हुई है। वीडियो में मैं शेयर करूँगी। बाकी <clears throat> कैसे इसको ग्रो करते हैं, क्या करते हैं, उसका मैं पुराने पुराने वीडियोस मैंने काफ़ी बार शेयर किया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी या प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। सामने की तरफ तो मैंने सपोर्ट देने के लिए अच्छे से रस्सियाँ लगाई है। जहाँ जहाँ मेरा हाथ पहुँच रहा था वहाँ वहाँ मैंने अच्छे से रस्सियाँ और स्टिक्स का सपोर्ट दिया है, क्योंकि इस बेड में मैंने पहली बार टमाटर लगाए हैं तो मुझे उतना आइडिया नहीं आया। मैंने जो सैपलिंग्स थे उस वक्त आगे पीछे हर तरफ हाथ जा रहा था, बट इसका जो पिछला हिस्सा है उसमें टमाटर लगाने के बाद बिल्कुल मेरा हाथ नहीं पहुंच रहा था, और जिसकी वजह से क्या हुआ है मैं दिखाती हूँ। क्योंकि पीछे हाथ बिल्कुल नहीं पहुंच रहा था जब प्लांट बड़े हो गए और जब टमाटर लगने लगा उसके बाद स्टिक्स मैंने लगाए, बट उस तरह से सपोर्ट मैं नहीं दे पाई और टमाटर की फ्रूटिंग मेरी सोच से भी ज़्यादा हुई, जितना मैंने सोचा भी नहीं था। एक्सेस टमाटर की ग्रोथ हुई उसमें, और जिसकी वजह से देखिए आप पूरी जो ब्रांचेस है वो बेंड हो गई। पूरे जो प्लांट के गुच्छे हैं उनको मैंने <clears throat> बाउंड्री वॉल के ऊपर सपोर्ट दे के रखा। स्टिल बहुत सारे प्लांट हैं जो ख़राब हो गए हैं और फ्रूटिंग के टाइम पर ख़राब हुए हैं, तो अब कुछ कर भी नहीं सकते, क्योंकि इनको अगर ज़्यादा मैंने सीधा करके बांधने की कोशिश की तो फिर ये और टूट सकते हैं। तो जिस वजह से पीछे के साइड के जो प्लांट्स हैं उनकी क्रॉप मुझे लगता है काफ़ी सारी ख़राब हो जाएगी। पता नहीं मुझे हार्वेस्ट भी मिलेगा कि नहीं मिलेगा। सामने वाले सारे प्लांट्स बिल्कुल सही है, स्ट्रेट है, बट पीछे वाले जो हैं वो सारे पीछे की तरफ मुझे वॉल के साथ सहारे देकर उसको डालना पड़ा, क्योंकि एक तो साइज़ भी बड़ा था और ऊपर से गुच्छे भी ज़्यादा बने हैं प्लांट में। वैसे मुझे एक लेसन भी मिला इस बार कि चलो टमाटर ग्रोइंग इस जगह पे बहुत अच्छी होती है और नेक्स्ट टाइम भी मैं यहीं ग्रो करूँगी, बट नेक्स्ट टाइम से मुझे बिल्कुल सेंटर में भी जो है रस्सियों की रो बनानी पड़ेगी, ताकि इसको जो है दोनों तरफ से सपोर्ट मिले और जिस तरफ भी फ्रूटिंग ज़्यादा हो रस्सियों के भार की रस्सियों के सपोर्ट की वजह से जो भार है वो एक तरफ ना पड़े और प्लांट जो है वो अच्छे से ग्रो कर पाए, टूटे ना। तो ये एक चीज़ है जो इस बार थोड़ा सा मुझसे मिस्टेक हो गई है। बाकी ग्रोइंग बहुत अच्छी है, बहुत ही जल्द जैसे जैसे रेड होंगे हम इसका हार्वेस्ट आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। हैप्पी खेती।